गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे मराठी का थर्ड लेसन बेटा मी ऐकतो आहे। <clears throat> इसमें संगीत के ऊपर प्यार करने वाले पिताजी है और कुछ एक्सीडेंट की वजह से, एक्सीडेंटली क्या होता है कि पिताजी है, पिताजी अपने संगीत को पूरा <clears throat> नहीं कर पाते, तो संगीत से दूर होने जो पिता है उनके सुख के लिए, सौख्य से उनके सुख के लिए, उनकी खुशी के लिए कोशिश करने वाला जो लड़का है उस लड़के की कहानी इस लेसन में बताई है। ओके, तिसरी घंटा घनघनली व बाहेरचा संमिश्र कोलाहल बंद पडला। तुम कभी मूवी देखने गए हो? हमेशा जाते हो, राइट? मूवी देखने जब हम जाते हैं तो वहाँ पे हम लोग कहते हैं कि मतलब लोग अंदर आ रहे हैं और एंट्री हो रही है, और सब जब अंदर आ रहे तो क्या होता है ना कि सब यहाँ वहाँ देखते रहते हैं क्योंकि मूवी अभी चालू नहीं हुआ है ना, स्क्रीन के ऊपर एडवर्टाइज चालू है, मूवी अभी शुरू नहीं हुआ है, तो लोग यहाँ वहाँ देखते रहते हैं। ओके, और सम्मिश्र कोलाहल, सम्मिश्र कोलाहल मतलब क्या कि मिक्स, कोई रो रहा है, कोई हंस रहा है, मतलब छोटे छोटे बच्चे रो रहे, चिल्ला रहे, एटसेट्रा एटसेट्रा, ये जो आवाज़ होता है। तो जैसे मूवी चालू होती है तो मूवी चालू होने से पहले हम लोग यहाँ वहाँ सब देखते रहते हैं कि मेरा दोस्त आया क्या, ये आया क्या, वो आया क्या। और जैसे मूवी शुरू होती है हमारा पूरा ध्यान मूवी की तरफ, स्क्रीन की तरफ जाता है। वैसे ही नाट्यगृह, नाट्यगृह क्या कहते हैं कि बेल बज, रिंग बजते हैं, first ring, second ring and third ring. Third ring बजने के बाद क्या होता है, मतलब थर्ड रिंग क्या होता है, अलर्ट होती है कि अभी नाटक शुरू होने वाला है। तो सब लोग क्या कहते हैं, आवाज़ बंद करके सबका ध्यान नाटक की तरफ, मतलब जो स्टेज है स्टेज की तरफ जाता है। वैसे यहाँ पे हुआ है थर्ड रिंग जो है, थर्ड रिंग बजने के बाद बाहर का जो आवाज़ है सम्मिश्र, सम्मिश्र मतलब मिक्स जो आवाज़ शोर हो रहा है वो शोर बंद हो गया था। उगीचच इकडून तिकडे वळणाऱ्या माना स्टेजच्या दिशेकडे स्थिर झाल्या। और मतलब बिना मतलब के, मैंने कहा ना कि ये आया है क्या, वो आया क्या, बिना मतलब के, बिना मतलब के जो गर्दनें यहाँ वहाँ घूम रही थी वो क्या हो गई, अभी स्टेज की तरफ सब देखने लगे, सब स्टेज की ओर देखने लगे, सबका ध्यान स्टेज की तरफ आ गया। लोकांचे लक्ष आता आपल्याकडे आहे याची खात्री वाटताच मी गंभीर आवाजात बोलायला सुरुवात केली। और जब लेखक ने देखा कि, अ, सबका ध्यान इनकी तरफ है, तब उन्होंने क्या कहा, जब उन्होंने देखा कि उनका ध्यान सब लोग उनको देख रहे हैं, तब एकदम ना सीरियस होकर उन्होंने सीरियस आवाज़ में उन्होंने शुरुआत की, बोलने को शुरुआत की। अब ये जो कहानी बता रहे, ये कहानी है पी जनार्दन की। सभ्य स्त्री पुरुषो, माझ्या वाद्यविद्यालयाचा हा पहिला, पहिला जाहीर कार्यक्रम आहे। अभी जो वाद्य विद्यालय, वादन विद्यालय, वादन विद्यालय मतलब जहाँ पे म्यूजिक पढ़ाया जाता है, तो उसके जो प्रोफेसर या फिर उसका जो हेडमास्टर है, उसका जो मेन संचालक है, ओके, जो, तो वो उसने कहा कि ये मेरे वाद्य विद्यालय का फर्स्ट, पहला जाहीर कार्यक्रम, मतलब पहला ही मेरा क्या है, ये प्रोग्राम है, शो है, फर्स्ट शो है मेरा। आपल्या चरणी ही कला सादर करताना मला अति वाटत है। और उसने कहा कि मैं मेरी जो कला है, मेरी कला मैं आपके चरणों में समर्पित कर रहा हूँ। ओके, जब मैं तुम्हारे चरणों में समर्पित कर रहा हूँ तो मुझे बहुत खुशी है कि मेरी जो संगीत है, मेरा जो संगीत है, मेरी जो कला है, वो कला सुनने के लिए आप आए हो। आपण शांतपणे या सर्व कार्यक्रमाचा आस्वाद घ्यावा अशी आपल्याला नम्र विनंती करून मी कार्यक्रमाला सुरुवात करतो। उसने कहा कि I hope कि आप जो है, आप सब लोग शांत बैठोगे और शांत बैठ के मुझे क्या करोगे, ये जो संगीत या फिर जो भी प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम का आप आनंद लोगे, ओके, इंटरेस्ट लोगे इसमें और इसे चुपचाप सुनोगे।
विनंती करून और ये जो आपको रिक्वेस्ट करके, हम्बल रिक्वेस्ट करके मैं आपको क्या कर रहा हूँ, इस प्रोग्राम की शुरुआत कर रहा हूँ। आजच्या कार्यक्रमाची सुरुवात शिरीष भागवत याच्या फिडल वादनाने होईल। शिरीष भागवत नाम का उनका एक शिष्य है, वो फीडल वादन, फीडल वादन में किसी वाद्य का नाम है, एक वाद्य का नाम है, तो इससे उसकी शुरुआत होने वाली थी, प्रोग्राम की शुरुआत। हा विद्यार्थी माझ्या विद्यालयात नुकताच शिकायला आला है। उसने कि ये जो स्टूडेंट है उसने जस्ट छः महीने पहले या फिर जस्ट अभी थोड़े समय पहले उसने क्या किया, मेरा क्लास ज्वाइन किया है। कलेच्या प्रांतातील हा नवखा मुसाफिर आहे हे लक्षात घेऊन आपण त्याच्या हुशाचे कौतुक करावे ही विनंती। उसने कि कला के प्रांत मतलब इस फील्ड का एक नया नवखा, नवखा मतलब न्यू, नया, नया मुसाफिर, मुसाफिर मतलब यात्रे करो, ओके, प्रवासी मुसाफिर है, तो ये मुसाफिर है <coughs> कला की दुनिया का नया मुसाफिर, ये ध्यान में रखो। और जो भी जैसे भी बजाएगा, जो भी बजाएगा, आप क्या करो, उसका टैलेंट मतलब उसकी एज और उसके हिसाब उसका जो टैलेंट है उस टैलेंट को आपने क्या तारीफ करनी चाहिए। ऐसे रिक्वेस्ट करके एवढे बोलून मी शिरीषकडे पाहिले। इतना कहकर पी जनार जो पी जनार्दन जो है उन्होंने शिरीष की तरफ देखा। मला या मुलाची अजिबात भीती वाटत होती। खरे सांगायचे म्हणजे माझ्या मनातून मला शिरीषला कार्यक्रम द्यायचा नव्हता। उसने कि ये जो लड़का है इस लड़के से मुझे बहुत डर लग रहा था, मन में डर था। और रियल बात तो ये थी कि लेख ये जो है पी जनार्दन, इन्होंने कहा कि मुझे ये जो है इस बच्चे को इसमें पार्टिसिपेट करना ही नहीं था, इसको ये प्रोग्राम देना ही नहीं था, क्योंकि कारण नुकताच शिकायला लागलेला हा विद्यार्थी माझ्या विद्यालयाचे नाव खराब करेल याची मला खात्री होती। उसने कि अभी भी जैसे उसने शुरू किया था, ओके, कुछ महीने पहले उसने शुरू किया था, ये जो लड़का, ये लड़के को अगर मैंने पहले ही इसको प्रोग्राम इसका रखा तो हंड्रेड परसेंट ये क्या करने वाला है, मेरे क्लास का, मेरे विद्यालय का, मेरे school का, पाठशाला का नाम खराब करने वाला है, उसको पूरा विश्वास था। और इसलिए उसने कहा कि चलो पहले ही मतलब स्टार्टिंग में इसका एक प्रोग्राम रखते, खराब प्रोग्राम, अच्छा वाला जो भी है उसका प्रोग्राम रखते, इसको टालते हैं। और इसके लिए सॉरी मन में त्याला कार्यक्रम द्यायचे टाळले होते और इसलिए वो टाल रहे थे क्योंकि उनको भरोसा नहीं था कि ये जो बच्चा, ये जो बंदा, ये बंदा क्या करेगा, अच्छा बजाएगा। मी शिरीषकडे पाहिले, त्याच्या चेहऱ्यावर धीटपणा व आत्मविश्वास पुरेपूर प्रतिबिंबित झाला होता। उन्होंने शिरीष की तरफ देखा तो शिरीष के चेहरे के ऊपर होता ना एक डेयरिंग और एक भरोसा जो है वो भरोसा, आत्मविश्वास, भरोसा, ओके, कॉन्फिडेंस है, कॉन्फिडेंस पूरी तरह से दिख रहा था। पण त्याचे हे अवसान फार वेळ राहणार नाही। अवसान, अवसान मतलब ताकत, शक्ति, पावर। तो ये जो अवसान मतलब उसके अंदर जो पावर आ गई थी, जो कॉन्फिडेंस था उसके चेहरे के ऊपर दिख रहा था, ये जो ज़्यादा देर तक टिकने वाला नहीं था, ये पी जनार्दन जानते थे। पडदा वर जाऊन बाहेरचा श्रोतृवृंद नजरेत पडताच त्याचा हा धीर सुटेल याची मला खात्री होती। उसमें जैसे पर्दा ऊपर हो जाएगा, पर्दा ऊपर होने के बाद सामने जो श्रोतृवृंद, श्रोतृवृंद मतलब ऑडियंस, श्रोतृवृंद मतलब क्या? ऑडियंस। तो ऑडियंस है, जैसे ऑडियंस नज़र में कहती है क्या, कभी इसका जो बैलेंस है, बैलेंस छूट जाएगा। ओके, इसके अंदर जो भी ताकत ताकत इसकी सब खत्म हो जाएगी। लेखक को इसका विश्वास है। देखो कभी-कभी क्या होता है ना कि हम लोग घर में अकेले आईने के सामने अकेले डांस करते हैं ना, अकेले हम लोग को कोई देखता नहीं, या फिर दो चार हमारे फ्रेंड्स हैं उनके सामने हम लोग डांस करते हैं। लेकिन जब ज़्यादा लोग हमारे सामने, थाउजेंड्स में जब लोग होते हैं तो कभी-कभी हम लोग क्या होता है, डर जाते हैं। ओके, तो वैसे ही इसका भी होने वाला है, ऐसे लेख पी जनार्दन को लग रहा था। शिरीष ने खूण करताच मी पडदेवाल्याला इशारा केला। शिरीष ने इशारा किया कि नहीं मैं I am ready. Okay, और जैसे उसने इशारा किया तो पी जनार्दन जो है उन्होंने भी क्या किया, पर्दे वाले को इशारा किया कि पर्दा ऊपर ले ले। फुटलाईटचा झगझगीत प्रकाश डोळ्यांवर पडताच शिरीषने डोळे मिटून घेतले। फुटलाइट, फुटलाइट मतलब होता है स्टेज के सामने जो लाइट होती है उसको फुटलाइट कहते हैं। ओके, तो सामने नीचे जो लाइट रखते हैं ना उसको फुटलाइट कहते हैं। तो उसका जो पर्दा ऊपर होने के बाद उसकी रोशनी, उसकी रोशनी पूरी शिरीष के आंखों पर जा पड़ती है। तो आंखों पर पड़ने के बाद शिरीष ने क्या किया, अपनी आंखें बंद कर ली। त्या प्रकाशाची डोळ्यांना जराशी सवय झाल्यावर शिरीषला संबंध श्रोतृवृंद दिसला। देखो कभी कभी ना अचानक तुम, अ, ऐसे बैठे हो, अंधेरे में बैठे हो और लाइट ऑन होती है, तो लाइट ऑन होने के बाद भी थोड़ी देर के लिए हमें मतलब ना हमारे आंखों के ऊपर एकदम लाइट आती है तो हमारी आंखें बंद हो जाती है, कुछ हमें दिखता नहीं है, राइट। लेकिन थोड़ी देर के बाद सब क्लियर दिखने लगता है। कुछ ऐसे हुआ, शिरीष ने अपनी आंखें बंद कर ली और जैसे उसको आदत हो गई, दो मिनट में जो ऐसे दो मिनट की आदत हो गई तो उसने आंखें खोल दी। शिरीष संबंध श्रोतृवृंद डोळे मिटून घेतले। त्या प्रकाराची प्रकाशाची डोळ्यांना जराशी सवय झाल्यावर शिरीषला संबंध श्रोतृवृंद दिसला आणि त्या क्षणी त्याच्या मनाची झालेली चलबिचल त्याच्या चेहऱ्यावर स्पष्ट दिसू लागली। और जब ऑडियंस को उसने देखा तो इतना बड़ा ऑडियंस, इतने लोग जब बैठे तो वो लोगों को देखने के बाद उसके मन में जो चल बिचल, मतलब जो उसके मन में जो, अ, हलचल सी मच गई थी, मतलब वो अंदर से डर गया था, तो वो जो डर था मन का, वो डर, मन का डर चेहरे पर साफ दिखाई दे रहा था। तो गडबडून गेला होता, वो एकदम होता ना कंफ्यूज हो गया था, क्या करूँ क्या करूँ। और पी जनार्दन जो है उन्होंने ये पहचान लिया था। त्याला आता सावरून धरणे शिक्षक या नात्याने माझे कर्तव्य होते। अब उसको क्या कहते हैं, संभालना है, कैसे करके उसको सपोर्ट करना है। तो नाटक वगैरह होते हैं ना, तो उसमें बैक स्टेज में, जैसे तुम लोग school में वगैरह ड्रामा करते हो ना, तो, तो बैक स्टेज में कुछ लोग होते हैं, अगर तुम भूल जाते हो तो बैक स्टेज से तुम्हें क्या कहते हैं, हेल्प करते हैं, राइट। या फिर कभी कभी तुमने देखा ना, छोटे छोटे बच्चे होते हैं, उनका जब डांस डांस वगैरह होता है ना एनुअल फंक्शन में, तो उनके टीचर्स जिन्होंने उनको सिखाया वो सामने उनके डांस करते थे। क्यों? क्योंकि बच्चे भूल ना जाए, है ना। बच्चे कभी कभी ना बच्चों को याद नहीं रहता कौन सी स्टेप है, छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनको याद नहीं रहता है, तो उनको याद रहने के लिए टीचर उनके सामने डांस करती है। तो एज अ टीचर उस बच्चे को संभालना पी जनार्दन का कर्तव्य था। ओके, इसलिए उसने क्या किया, तंबोरे वाले व तबले वाले खूण केली। उसने तंबोरा वाला वीणा लेके जो बैठा है ना वो, और तबले वाले, इनको दोनों को इशारा किया कि तुम लोग शुरू हो जाओ, क्योंकि तुम्हारा, तुम्हारी आवाज़ सुनने के बाद शायद वो वापस अपना ब- गाना बजाना शुरू करे। तंबोऱ्याचा धीरगंभीर आवाज घुमू लागला। शिरीषने डोळे मिटून कुणाचे तरी ध्यान केल्यासारखे दिसले व पुन्हा त्याचा चेहरा पूर्वीच्या आत्मविश्वासाने ना न्हावून निघाला। तो इन दोनों ने शुरू की तबला वादन और तंबोरा, इन्होंने क्या किया, अपनी आवाज़ शुरू कर दी। और उसकी आवाज़ शुरू होने के बाद शिरीष ने आंखें बंद कर ली और पता नहीं किसी का ध्यान, ध्यान किया मतलब क्या कि किसी को याद किया उसने, आंखों के सामने लाया होगा, जैसे हम लोग भगवान को याद करते हैं, मम्मी डैडी को याद करते हैं ना, वैसे। तो वैसे किसी का ध्यान उसने किया, किसी को याद किया और वापस उसका चेहरा है, उस चेहरे के ऊपर वापस वही जो कॉन्फिडेंस है, कॉन्फिडेंस दिखने लगा। हलकेच त्याने षडज लावला और धीरे से उसका षडज मतलब वो जो फिडल वादन जो भी है, तो वायोलिन है, वो वायोलिन बजा रहा है, तो षडज लावला। एक एका दहा ते बारा वर्षाच्या मुलाने शांतपणे वाजवायला सुरुवात केलेली पाहून लोक शांत झाले। और एक दस बारह साल का लड़का है और दस बारह साल का लड़का जो है <clears throat> उसने जब बजाना शुरू किया तब लोग भी शांत हो गए, अरे इतना छोटा बच्चा है तो और बजा रहा है, तो लोगों ने भी क्या किया, शांति से उसको सुनना शुरू किया। धीमेपणाने शिरीषने भूप रागातील गत वाजवायला सुरुवात केली और धीरे से भूप, भूप राग, राग मतलब क्या, संगीत के राग होते हैं, भूप होते हैं, राग दीपक होता है, राग मल्हार होता है, अलग अलग टाइप के राग होते हैं, उसमें से राग भूप है और ये राग भूप है उसने बजाना शुरू किया। तेच ते सूर, मात्रेचाही फरक नाही। तो शांतपणे वाजू लागला आणि आजपर्यंत बसला नव्हता एवढा धक्का मला बसला। और वही सुर जो पी जनार्दन ने उसको सिखाए थे वही सुर है, एक भी मात्रा इधर उधर नहीं। मतलब जो भी संगीत के माध्यम जैसे हम लोग अ आ आई लिखते ना, वैसे अब जो म्यूजिक क्लासेस वगैरह जाते हैं उनको पता होगा। तो एक भी मात्रा मतलब एक भी आवाज़ यहाँ वहाँ नहीं है, वो शांति से बजा रहा है और आज तक उसको नहीं, ओके, झटका नहीं लगा था या फिर उसको मतलब ना एक धक्का नहीं लगा था, वैसे आज उसको झटका लगा है। उसके कानों के ऊपर उसको भरोसा नहीं हो रहा है, नज़र के ऊपर भी भरोसा नहीं हो रहा था। क्यों? पंचेंद्रिय दगा तो देते नहीं, हमारे फाइव ऑर्गन जो होते ना, सेंस ऑर्गन, तो हमारे सेंस ऑर्गन जो है, सेंस ऑर्गन मुझे दगा तो नहीं, तो मेरे साथ विश्वासघात तो नहीं कर रहे ना, ऐसे उसके मन में एक शंका, एक शक उसको आया कि मेरे मतलब ये सचमुच जो सामने हो रहा है वो रियल में हो रहा है या कुछ, अ, सपना है। माझ्या जागी तुम्ही असता किंवा आणखी कोणीही असता तरी त्याच्या मनाची, मनातही तशी शंका आली असती। उसने कहा कि मेरे जगह पर अगर तुम होते या फिर कोई और था तो उसके मन में भी यही शक होता, तरी त्याच्या मनातही तशी शंका आली असती। तुम्हीच सांगा, सुमारे सहा महिन्यापूर्वी शिरीष माझ्या विद्यालयात आला। धीटपणे त्याने विचारले, आप ही बताओ, लगभग छः महीने पहले शिरीष मेरे विद्यालय में आता है। और धीटपणे मतलब बिना डरे हुए उसने पूछा था, आपणच का पी जनार्दन? उन्होंने शिरीष ने जाके पूछा था कि आप ही पी जनार्दन हो क्या? मतलब जो कहानी बता रहे उनका नाम है पी जनार्दन। मी सुहास्य मुद्रेने होय म्हणताच तो म्हणाला, सुहास्य मतलब हंसते हुए, हंसते उसने कहा कि हाँ मैं हूँ, क्या हूँ, हंसते उन्होंने कहा था मैं ही पी जनार्दन हूँ, बोलो। फिर उसने अपना इंट्रोडक्शन दिया था, माझे नाव शिरीष भागवत, घरी श्रीच म्हणतात, मला गाण्याची फार आवड आहे। उसने कहा कि घर पे मुझे क्या कहते हैं, श्री कहते हैं, ओके। और मुझे उसने कहा कि गाना, संगीत की मुझे बहुत ही, संगीत से मुझे प्यार है, मुझे संगीत बहुत पसंद है, ओके। तुला गाण्याची आवड आहे तर, फिर पी जनार्दन ने पूछा कि आपको गाने की, गाना पसंद है, ओके, आपकी हॉबी है गाना। माझ्यापेक्षा माझ्या वडिलांना मी शिकलेले फार आवडेल। उसने कहा कि मेरे से ज़्यादा मेरे पिताजी है, पिताजी को मैं गाना सीखूंगा तो बहुत अच्छा लगेगा। ऐसे उसने क्यों कहा, ये पूरा लेसन पढ़ने के बाद हमें पता चलेगा। तो उसने कहा कि मेरे से ज़्यादा मेरे पिताजी खुश हो जाएंगे। त्याच्या चमत्कारिक उत्तराचे मला नवल वाटू लागले व थोडासा राग येऊ लागला। उसने कहा कि ये थोड़ा आंसर थोड़ा ना उसको ऑड लगा, चमत्कार मतलब ऑड आंसर लगा उसको कि ये ऐसे कैसे आंसर दे रहा है कि हॉबी इसकी है और खुश पिताजी हो जाएंगे, ऐसे कैसे हो सकता है। और थोड़ा गुस्सा भी आया कि ऐसे कैसे, मतलब आंसर देने का भी कोई तरीका होता है ना, तो ये ऐसे कैसे आंसर दे रहा है। तो थोडा वेळ थांबून पुढे म्हणाला, थोड़ा रुककर कहता है कि मी आपल्याकडे शिकायला येईन, मैं आपके यहाँ पे सीखने आऊँगा, पण माझे एक अट आहे। देखो कंडीशन ना, बच्चों ने कंडीशन डाले, ज़्यादातर टीचर्स होते हैं ना कंडीशन डालते हैं, क्लासेस वाले कंडीशन डालते हैं। यहाँ पे एक शिष्य शिष्य ने गुरु को कंडीशन रखी है, मी शिकायला आलो की रोज माझ्याबरोबर माझे वडील पण येतील व शिकवणी चालू असताना वर्गात बसतील। उसने कहा कि जब मैं यहाँ पे आऊँगा तब मेरे साथ मेरे पिताजी भी यहाँ पे आएंगे और जब तक मेरी ट्रेनिंग चालू रहेगी तब तक वो इसी क्लास में बैठे रहेंगे। आता मात्र मला राग आला। अब उनको गुस्सा आया। मी जाणीवपूर्वक हसत म्हणालो, मान्य, तुझ्या अटी एकदम मान्य, पण त्यासाठी तुला महिना पन्नास रुपये फी द्यावी लागेल। उसने की जाणीवपूर्वक मतलब सोच समझ कर, <coughs> सोच समझ कर उसने कहा कि ठीक है, तेरी जो भी शर्त है मुझे मंजूर है, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, ओके। लेकिन हंसते हुए उसने कहा कि तुझे उसके लिए फ़ीस देनी पड़ेगी, फिफ्टी रुपीज़ फीस देनी पड़ेगी, हर महीने तुझे पचास रुपये फीस देनी पड़ेगी। कबूल। उसने कहा ठीक है, उद्यापासून मी येतो। शिरीष ने कहा था कल से मैं आता हूँ, माझ्याबरोबर वडील पण येतील बरं का। असं म्हणून माझ्या आश्चर्यचकित चेहऱ्याकडे न बघता शिरीष चटकन निघून गेला। उसने कहा कि कल से मेरे डैडी भी आएंगे, याद है ना आपको, बरोबर। ऐसे कह के उसने, मतलब लेखक, लेखक को आश्चर्य हुआ था तो लेखक को इग्नोर किए, इग्नोर करके वो निकल गया, लेखक को उसने देखा ही नहीं। सॉरी, जो पी जनार्दन है, पी जनार्दन को उसने देखा ही नहीं कि उसका रिएक्शन क्या है। दुसऱ्या दिवशी तो अगदी वेळेवर आला। सेकेंड डे टाइम पे आ गया। त्याच्यावर एक वयस्कर आणि भारदस्त गृहस्थ होते। उसके साथ में एक वयस्कर मतलब एजेड और भारदस्त मतलब ना अच्छी पर्सनालिटी का एक इंसान उनके साथ में था। शिरीष म्हणाला, हे माझे वडील नाना, और उसने इंट्रोडक्शन दिया कि ये मेरे पिताजी है जिसको वो नाना कहता है। आमचे नमस्कार झाले। एक अक्षर न बोलता नाना खुर्चीवर बसले। दोनों ने एक दूसरे को नमस्कार किया और बिना कुछ बोले नाना जो है, नाना चेयर पे आके बैठ गए। मी पण न बोलता वायोलिन काढले व शिरीषच्या हातात दिले। और लेखक पी जनार्दन है, इन्होंने भी कुछ बोला नहीं। जब सामने वाला कुछ नहीं बोला, उन्होंने बोला कि मैं भी नहीं बोलूँगा, और उन्होंने बिना कुछ बोले वायलिन निकाला और शिरीष के हाथ में दे दिया।
त्याने बरोबर वही वगैरे आणलेली पाहताच माझं त्याच्याबद्दलचा ग्रह चांगला झाला। और उसने जब वो सीखने आया था तो साथ में अपने एक नोटबुक पेन लेकर आया था। जब नोटबुक और सब साथ में देखा तो लेखक के मैंने उसके लिए ग्रह, ग्रह मतलब क्या, अंडरस्टैंडिंग, ग्रह चांगला झाला। मतलब पहले दिन जब वो आया था तब लेखक को थोड़ा वो बोलते हैं ना एक, क्या बोलते हैं उसको, मस्तीखोर या फिर बैक आंसर करने वाला, ऐसे नॉटी या फिर बोलते हैं ना एक अनडिसिप्लिन लड़का लगा था। लेकिन आज जब उसने नोटबुक लाया है साथ में, मतलब पूरी तैयारी के साथ वो आया है, ये देखने के बाद जो उनके मन में जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो मिसअंडरस्टैंडिंग मिसअंडरस्टैंडिंग निकल गई थी। पहिल्या दिवशी प्राथमिक माहिती व पहिला धडा दिल्यावर मी हातात वायोलिन घेतले। फर्स्ट डे उन्होंने क्या किया, जस्ट बेसिक जो इन्फॉर्मेशन है, बेसिक इन्फॉर्मेशन दी, इंट्रोडक्शन दिया और पहले दिन फर्स्ट जो बेसिक होता है वो लेसन पढ़ाने के बाद उन्होंने वायलिन हाथ में लिया। माझ्या विद्यालयात येणाऱ्या विद्यार्थ्यांना पहिल्या दिवशी स्वतःच वाजवून दाखवायचे अशी माझी प्रथा होती। अब ये जो पी जनार्दन है, पी जनार्दन क्या करते हैं कि उनके विद्यालय में जो भी बच्चा सीखने के लिए आता है, ट्रेनिंग के लिए आता है, तो फर्स्ट डे डायरेक्ट वायलिन या फिर जो भी इंस्ट्रूमेंट है वो डायरेक्ट उसके हाथ में नहीं देते, पहले वो खुद बजाकर दिखाते हैं। ऐसे उसका रूल है। प्रथा, प्रथा मतलब रूल। त्यामागील हेतू एवढाच, उसके पीछे हेतु या फिर मतलब एक ही होता है। क्यों ऐसे करते की मला त्यांना सुचवायचे असते की नेटाने नीट टिकलात तर इतपत वाजवू शकाल। उनको बताना कि अगर तुम लोग बोलते ना पूरा डेडिकेशन देके, नेटाने, नेटाने मतलब पूरा डेडिकेशन देके, पूरा डेडिकेशन देके नीट टिकलात, अगर अच्छे से तुम लोग यहाँ पे टिक जाओगे ओके, तो यहाँ तक पहुँच सकते हो। मैं तो जैसे टीचर ना फर्स्ट डे अगर तुम लोग हैंड राइटिंग ट्रेनिंग के लिए जाते हो, हैंड राइटिंग खराब है इसलिए हैंड राइटिंग क्लास में गए, तो फर्स्ट डे फर्स्ट वर्ड तो टीचर ही लिख के देते ना, तो टीचर लिख कर क्यों देते हैं? टीचर का कहने का मतलब होता है कि अगर मेहनत करोगे तो मेरे जैसे हैंड राइटिंग आएगी, खाली ऐसे कॉपी करते जाओगे, गोल गोल कॉपी करते जाओगे तो हो नहीं सकता, तो तुम्हें मेहनत करनी पड़ेगी तो यहाँ तक पहुँच सकते हो। जीवाचे कान करून नाना ऐकत, सॉरी, इतपत वाजवू शकाल। त्याप्रमाणे सुमारे वीस एक मिनिटे मी पीलू रागातील एक गत वाजवून दाखवले। फिर उसने ट्वेंटी मिनट तक पीलू राग, राग का नाम है, तो पीलू राग में से एक गत मतलब एक जो लाइन या जो होगा ना वो उसने बजाकर दिखाई। जीवाचे कान करून नाना ऐकत होते व शिरीष माझ्याकडे व नानांकडे आळीपाळीने बघत होता। और जीवाचे कान, जीवाचे कान करून मतलब क्या कि पूरा कॉन्सन्ट्रेशन करके, पूरा कॉन्सन्ट्रेशन करके नाना सुन रहे थे। शिरीष माझ्याकडे व नानांकडे, शिरीष पी जनार्दन और नाना की तरफ बार बार आळीपाळीने, आळीपाळीने मतलब बैक टू बैक, आळीपाळीने बघत होता। कभी नाना को देख रहे, कभी पी जनार्दन को देख रहे। मी वायोलिन खाली ठेवले व नानांकडे पाहिले। त्यांच्या चेहऱ्यावर तृप्तीचे समाधान स्पष्टपणे दिसत होते। उन्होंने वायोलिन नीचे रखा और नाना की तरफ देखा तो नाना के फेस के ऊपर, चेहरे के ऊपर क्या होता, सेटिस्फेक्शन दिख रहा था, दिसत होते। आपण जाऊया आता, शिरीष म्हणाला व पिता पुत्र उठले। और उसने कहा कि अभी हम लोग चलते जाते, ऐसे कर पिता पुत्र, बेटा और पिताजी दोनों उठते हैं। मीच आपण होऊन विचारले, काय कसं काय वाटलं एकंदरीत? और पी जनार्दन पी जनार्दन ने पूछा था कि सामने से उन्होंने डायरेक्ट पूछा था कि कैसे, मतलब मैंने बजाया तो मतलब इन ऑल कैसे था? वाह उत्कृष्ट, उसने कहा कि बहुत अच्छा, त्याबद्दल प्रश्नच नाही, मतलब कोई सवाल नहीं कि आपने बजाया कैसे बजाया, बहुत अच्छा बजाय। शिरीषनेच मध्ये उत्तर दिले। मला त्याचा आगाऊ स्वभावाचा राग आला। अब यहाँ पे शिरीष से बात कर रहा है, शिरीष के डैडी बात नहीं करे, तो उसने बीच में मतलब बोलते ना कि शिरीष ने पूछा, सॉरी पी जनार्दन ने पूछा था शिरीष के डैडी को, लेकिन शिरीष के डैडी आंसर करने से पहले शिरीष ही आंसर दे रहा था। तो जब बोलते ना जो बड़े जब बात करें तो बच्चों ने बीच में बोलना नहीं चाहिए, कुछ ऐसे यहाँ पे हो रहा था। तो यही जो उसका, यही जो उसकी आदत थी, इस आदत का उनको गुस्सा आया। आपण कुठे असता कामाला? भोचकपणे शिरीषच पुन्हा म्हणाला। शिरीष ने उनको पूछा कि आप कहाँ पे जॉब करते हैं। भोचकपणे शिरीषच पुन्हा म्हणाला, मला वाटले की मध्ये मध्ये बोलल्याबद्दल नाना शिरीषला दम भरतील। अब इनको लगा कि बीच में बोलने की वजह से शिरीष को डांटेंगे। मला वाटले कि मतलब पी जन को ऐसे लगता है कि बीच बीच में बोल रहे ना, इसलिए नाना जो है, नाना शिरीष को क्या करेंगे, डांटेंगे। लेकिन पण त्याउलट ते कौतुकाच्या नजरेने त्याच्याकडे पाहत होते। लेकिन वो प्रशंसा नजरों से तारे मतलब ना एकदम अभिमान से शिरीष की तरफ देख रहे थे। नियमितपणे रोज पिता पुत्रांची जोडी येऊ लागली। और उस दिन के बाद रोज हमेशा बेटा और पिताजी दोनों की जोड़ी यहाँ पे आने लगी। पिता पुत्र जोडी येऊ लागली। शिरीषची प्रगती पाहून मात्र प्रसंगी मी पण आश्चर्यचकित होत होतो। और शिरीष का जो प्रगति मतलब जो प्रोग्रेस है, प्रोग्रेस देखे लेखक भी बीच बीच में उसका प्रोग्रेस है, प्रोग्रेस लेखक को भी आश्चर्य होता कि ये छोटा बच्चा जो है, छोटा बच्चा इतने जल्दी कैसे कैच कर और कैसे ये, अ, इतने जल्दी जरा प्रोग्रेस कर रहा है। आपण कुठं, सॉरी, त्याचा हात वाजवायला अतिशय हलका होता। और उसका हाथ है बजाने के लिए बहुत ही हल्का, <clears throat> बहुत ही हल्का मतलब ना, तुमने देखा ना वायलिन होता है, वायलिन के ऊपर स्टिक होती है, उस स्टिक में शायद ऐसे कुछ डोरी होती है, उस डोरी से बजाना होता है। तो धीरे धीरे ऐसे होता है, एकदम ऐसे जोर जोर से ऐसे ना, जैसे हम लोग कुछ काटते हैं वैसे तो नहीं बजाना होता है, ओके, धीरे धीरे बजाना होता है। तो वो धीरे मतलब जितना स्मूथ तुम लोग हाथ उस पर से ऊपर मतलब वो लकड़ी घुमाओगे उतनी अच्छे से आवाज़ उसमें से टोन निकलते हैं। तो शिरीष ले पी जनार्दन देख रहे थे कि शिरीष बहुत मतलब धीरे धीरे से उसके ऊपर बजा रहा था। हलका होता आणि त्याच माझ्या सर्व विद्यार्थ्यात त्याची आकलन शक्ती फार दांडगी होती। और ग्रास्पिंग पावर जिसके हम लोग बोलते हैं आकलन शक्ति, तो जो भी स्टूडेंट्स है, तो इतने सारे जो स्टूडेंट्स है उसमें से शिरीष है, शिरीष की ग्रास्पिंग पावर जो है वो ग्रास्पिंग पावर बहुत ही स्ट्रांग थी। नाना रोज त्याच्याबरोबर येत व एक अक्षरही न बोलता शांत बसून राहत। मी पण त्यांच्याशी बोलत नसे। और नाना रोज उसके साथ में आते हैं, बिना एक वर्ड, एक भी वर्ड, बिना एक वर्ड बोले वो शांति से वहाँ पे बैठे थे। लेखक भी पी जनार्दन जो है, पी जनार्दन भी उनसे बात नहीं करते। हाँ हाँ म्हणतात तीन महिने निघून गेले।
आणखीन तीन महिन्यांनी होणाऱ्या माझ्या विद्यालयाच्या प्रथम कार्यक्रमात आपण शिरीषला कार्यक्रम द्यायचा असा मी निश्चय करून टाकला। शिरीष का जो प्रोग्रेस है, शिरीष की प्रोग्रेस है, वो प्रोग्रेस देखकर पी ने डिसाइड किया, ऐसे मतलब हाँ हाँ करते करते शिरीष आता है, उसके डैडी आते हैं, ऐसे करते करते तीन महीने निकल गए और तीन महीने के बाद इनका प्रोग्राम होने वाला था। मतलब ये जो कहानी अभी चालू है ये कहानी पास्ट की है। ये कार्यक्रम होने वाला था, तो इस कार्यक्रम में पहला ही कार्यक्रम है ना, शो होने वाला था, उन लोग इतना बड़ा शो करे, तो इसमें शिरीष को प्रोग्राम देना है, शिरीष को पार्टिसिपेट करना है, ऐसे उन्होंने निश्चय किया था। आणि त्यानुसार मी शिरीषला म्हणालो, और उसके हिसाब शिरीष को उन्होंने कहा, शिरीष अशीच प्रगती कायम राहू दे, आपल्या विद्यालयाच्या कार्यक्रमात मी तुला कार्यक्रम, तुझा कार्यक्रम ठेवणार आहे। फिर कहा कि शिरीष ऐसे तुम प्रोग्रेस करते रहो, ओके, कीप इट अप, ऐसे प्रोग्रेस करते रहो, क्योंकि हमारे जो प्रोग्राम का जो कार्य, हमारे विद्यालय का जो कार्यक्रम होने वाला है, जो प्रोग्राम होने वाला है, जो शो करने वाला है, उसमें तेरा भी शो होने वाला है, मतलब तू भी यहाँ पे पार्टिसिपेट करने वाला है। हे ऐकल्यावर शिरीषला अत्यंत होईल अशी कल्पना होती। शिरीष को लगा था कि शायद उनको लगा कि ये सुनने के बाद शायद शिरीष बहुत खुश हो जाएगा, पण त्याच्या चेहऱ्यावर आनंदाच्या काहीही भावना दिसल्या नाहीत। लेकिन उसके चेहरे के ऊपर खुशी की एक भी लहर नहीं दिख रही थी। इतकेच नाही, इतना ही नहीं, तर त्याचा चेहरा काहीसा उतरला। उसका चेहरा उतरला, चेहरा उतरला मतलब थोड़ा सा नाराज हो गया, निराश हो गया। मी विचारले, काय तुला हे ऐकून काहीच आनंद वाटत नाही? उसने कहा, क्या तुझे पसंद नहीं है, फिर तू खुश नहीं हुआ कि तेरा प्रोग्राम होने वाला है, तू इससे तुझे खुशी नहीं हुई? गंभीर आवाजात ठाशीव स्वरूपाचे उत्तर आले। तो जैसे उसने हमेशा की तरह वापस वही आंसर दिया, सीरियस होके वही आंसर आया, माझ्यापेक्षा नानांना त्याचा आनंद जास्त होईल। वही आंसर, जब उसको पूछा ना कि तुझे खुशी नहीं हुई क्या, तू खुश नहीं है क्या, तो हमेशा की तरह उसने आंसर किया कि मेरे से ज़्यादा मेरे डैडी को खुशी होगी। पिता पुत्र गेले आणि त्याचवेळी मिळणाऱ्या शिरीषच्या तऱ्हेवाईक उत्तराचे आश्चर्य करीत मी बसलो। बेटा और पिताजी दोनों वहाँ से निकल जाते हैं और उसी समय वो जाने के बाद लेखक सोच जाता है कि ये जो लड़का, ये लड़का ऐसे क्यों आंसर करता है हमेशा। तर्रेवाइक, तर्रेवाइक मतलब क्या, थोड़ा सा अलग, ऑड। तर्रेवाइक मतलब क्या, ऑड। तो ऑड आंसर जो उसका हमेशा आता है, उसका आश्चर्य करते करते बैठ गया कि हमेशा ये प्रत्येक वेळी तो नानांचे नाव का घेतो व नाना अगदी रोज त्याच्यावर येतात। उसने कि ये नाना मतलब उसके डैडी का नाम हमेशा क्यों लेता है और ये डैडी है डैडी रोज बरोबर उसके साथ क्यों आते हैं, याचे रहस्य काय असावे या प्रश्नाचे उत्तर मला सापडेना। इसके पीछे क्या राज हो सकता है, इसका आंसर उनको नहीं मिल रहा था। <clears throat> याशिवाय आणखीन एक शंका माझ्या मनात वरचेवर येत होती, ती म्हणजे नाना जवळ जवळ असतील असताना शिरीष मोकळ्या मनाने वायोलिन वाजवत नसावा। उसको लगता है कि नाना जो है, और एक उसके मन में शक था कि नाना जो है, नाना जब साथ में उसके रहते तो शायद वो खुल के वायलिन नहीं बजाता होगा। नाना जवळ असताना शिरीष मोकळ्या मनाने वायोलिन वाजवत नसावा। जब नाना से कभी कभी ना एक पेरेंट्स हमारे सामने होते ना, तो पेरेंट्स सामने होते तो हम लोग डर जाते हैं, ओके, तो हमें कुछ नहीं, जैसे कभी कभी देखा ना कि डैडी घर पे होमवर्क ले या फिर कुछ ले रहे तो नहीं आते तो फटा करके गुस्सा होते हैं। तो कभी कभी हम लोग गलतियाँ करते हैं ना तो वो गुस्सा फटा करके गुस्सा होते हैं, हम लोग को समझाता नहीं है, तो सामने जब वो होते हैं तो हम लोग हमारे मन में एक डर रहता है।
समझ में है ना? तो इसी तरह से उनको ऐसा लगता है कि शायद इसके मन में अपने डैडी का एक डर होगा और इसीलिए क्या करता है ये खुल के बजाता नहीं होगा। मी ती म्हणजे सॉरी असताना शिरीष मोकळ्या मनाने वायोलिन वाजवत नसावाही। दुसरेच दिवशी शिरीष आला नाही। सेकंड डे शिरीष आता नहीं है। त्याचा हा पहिला खडा, पहले एबसेंट थी उसके एबसेंट नसेल एखाद्या वेळेस जमले असे मी समाधान करतो की ठीक है आज बीमार हुआ होगा या फिर कुछ problem होगा इसलिए नहीं हुआ, इसके लिए उसने कहा चलो आज का दिन जाने दो। पण त्याच्या दुसऱ्या दिवशीसुद्धा शिरीष आला नाही। लेकिन सेकंड डे भी शिरीष नहीं आता है। चौथा दिवस गेला, फोर डेज, फिफ्थ डेज, पंद्रह दिन हो गए लेकिन शिरीष आता नहीं है। शिरीषचा पत्ता नव्हता, शिरीष का कोई आता पता नहीं है, गायब हो गया। सोळाव्या दिवशी एक मनुष्य निरोप व फीचे पैसे घेऊन आला। सिक्सटीन डे, सिक्सटीन डे में क्या होता है, एक इंसान फीस, फीस के पैसे और मैसेज लेकर आता है। नाना आजारी असल्यामुळे शिरीष येऊ शकणार नाही असे तो म्हणाला। नाना बीमार है और इसलिए शिरीष नहीं आ सकता। थोड्याशा त्रागाने मी म्हणालो, नानांनी, नानांशी त्याच-, त्याला काय करायचे आहे? फिर थोड़ा गुस्सा होके उन्होंने कहा, पी जनार्दन ने कहा कि यार नाना से उसे क्या लेना देना है। इकडे कार्यक्रम जवळ येत चालला होता, त्याचे काय, क्योंकि उसको तो सिक्सटीन डेज, सिक्सटीन डे पे जब वो इंसान आता है और उसने कहा कि, अ, नाना बीमार है इसलिए नहीं आ सकता, ओके, तो उसको फिर थोड़ा गुस्सा आया, पी जन को गुस्सा आया, उसने कहा कि नाना से उसे क्या लेना है, यहाँ पे प्रोग्राम पास आ रहा है और वो घर पे बैठा है। जैसे मुझे कभी कभी एग्ज़ाम आती है, एग्ज़ाम पास तो बच्चे घर में है, तो नानी को देखने गया था, मैं हॉस्पिटल गया था, तो हम लोग भी कभी कभी गुस्सा होते हैं, टीचर्स का भी गुस्सा होते हैं, अरे नानी तू तेरा डॉक्टर है क्या, ऐसे है क्या, वैसे क्या, हम लोग डांटते ना। वैसे ही इनको पीजन को भी थोड़ा गुस्सा आता है कि नाना बीमार है, उससे उसको क्या लेना देना है, ओके, क्योंकि बजाना तो किसको है, ट्रेनिंग तो किसको लेनी है, शिरीष को लेनी, तो नाना से क्या लेना देना है। असे तो म्हणाला, थोड्याशा त्रागाने मी म्हणालो, एच सॉरी इकडे कार्यक्रम जवळ चालला आहे, त्याचे काय, उसका क्या। शिरीष आला नाही याची त्याची वाट पाहून मी त्याचा कार्यक्रम रद्द केला। और शिरीष नहीं आता तो उन्होंने भी उसका इंतज़ार किया थोड़ी देर तक, लेकिन नहीं आया। फिर उसका प्रोग्राम जो है वो प्रोग्राम कैंसिल किया गया था। त्याचे नाव पण काढायचे नाही असे ठरवून मी बाकीचे विद्यार्थी तयार केले। उसने कि अभी क्या करना, उसका नाम भी लेना नहीं है, उनको बहुत गुस्सा है, उसका नाम भी लेना नहीं है, तो उसको छोड़कर बाकी बच्चों के ऊपर ध्यान देना उन्होंने शुरू किया। समारंभाचा दिवस उगवला आणि सकाळपासून शिरीषच्या आठवणीने मी उगाच बेचैन झालो होतो। और समारंभ जिस दिन प्रोग्राम है, प्रोग्राम का दिन आ गया और पता नहीं लेकिन सुबह से पी जन को शिरीष की बहुत याद है, वो बेचैन और शिरीष को याद करके बेचैन हो रहे थे। सकाळची इतर कामे आटोपून मी जरा स्वस्थ बसलो। सुबह के जो बाकी काम है वो काम पूरे कंप्लीट करने के बाद लेखक स्वस्थ मतलब शांति से बैठा। बसतो ना बसतो तोच दारात शिरीष उभा। ऐसे बैठ रहे, बैठे ही नहीं है, बैठने जा रहे, इतने में देखा कि दरवाजे में शिरीष खड़ा है। मी ताडकन उभा राहिलो व त्याच्याजवळ गेलो। फटाफट खड़े हो गए और शिरीष के पास जाते। अरे तुझा पत्ता तरी काय, अरे तू कहाँ है, कहाँ गुम हो गया, आणि आज एकटाच कसा काय, आज अकेले कैसा है, नाना कसे नाहीत बरोबर, नाना क्यों नहीं है, इकडची दुनिया तिकडे नहीं, कि नाना तेरे साथ में नहीं है तो तेरी दुनिया यहाँ से वहाँ हो जाएगी ना, तेरे को तो नाना ही चाहिए हमेशा। ओके, थोड़ा गुस्से में उन्होंने कहा।
इकडची दुनिया तिकडे झाली आहे सर, यापुढे मी एकटाच दिसेन। और उसने कहा कि यहाँ की दुनिया मेरी यहाँ की दुनिया वहाँ पे हो गई है, मेरी लाइफ में सब उथल पथल हो गया है, आइंदा से मैं अकेला ही आऊँगा। माझे नाना नाना माझे नाना कायमचे गेले हो सर। और उसकी आंखें थोड़ी भर आई थी और उसने कि मेरे जो नाना है, मतलब मेरे जो पिताजी है, पिताजी हमेशा के लिए चले गए। बऱ्याच सांत्वनानंतर त्याने विचारले, आज आपल्या विद्यालयाचा कार्यक्रम ना? मी खिन्नपणे हो म्हणालो। और बहुत उसको कंडोलेंस, सांत्वन, सांत्वन मतलब कंडोलेंस, उसको कंडोलेंस करने के बाद फिर उसने पूछा सामने से, शिरीष ने पूछा कि आज अपने पाठशाला का, अपने विद्यालय का प्रोग्राम है ना? लेखक थोड़ा सा खिन्न, खिन्न मतलब नाराज है, दुखी है, दुखी होकर उसने कि हाँ कहा। मग मला आज कार्यक्रमात कार्यक्रम द्या, नाही म्हणू नका सर, एवढीच इच्छा पुरवा। उसने कि फिर आज मुझे प्रोग्राम दे दो, ना मत कहना, मेरी आखिरी इच्छा है, मेरी आखिरी इच्छा पूरी कर दो। मला आज वाजवू दे, नंतर जन्मात हात लावणार नाही मी वायोलिनला। उसने कहा कि आज मुझे बजाने दो, उसके बाद मैं लाइफ में कभी वायलिन को हाथ नहीं लगाऊंगा। तू पुढे जन्मभर वाजव पण आज वाजवू नको, तुझी मनस्थिती आज बरोबर नाही। तो पी भी कहते तू एक काम कर, तू इसके बाद कल से तू जितना लाइफ टाइम में, लाइफ में तेरे को जितना वायलिन बजाना है बजा, लेकिन प्लीज़ आज के दिन तू मत बजाना। देखो वो कह रहा है कि मुझे आज के दिन बजाने दो, मैं लाइफ टाइम बजाऊंगा नहीं। और पी जनार्दन कहते हैं कि नहीं, तू लाइफ टाइम तू बजाना है, तेरे को जितना बजाना है वायलिन बजा, लेकिन आज के दिन में मत बजाना। क्यों? क्योंकि वो देख रहे हैं कि उसका जो मेंटल सिचुएशन जो है, उसकी मनस्थिति आज बराबर नहीं, उसकी जो मतलब ना मेंटल बैलेंस है वो ठीक नहीं था, मतलब वो तो दु-, दुखी है, राइट। उसके मन की हालत जो मन की हालत आज कैसे बेचैन सी है, तो इसलिए उसने कहा कि आज तेरी मनस्थिति ठीक नहीं है, इसलिए तो आज मत बजाना। मला परवानगी दिली आणि मला परवानगी दिली तर माझी मनस्थिती आपोआप सुधरेल। उसने कहा कि आप अगर मुझे हाँ कहोगे, मुझे परमिशन दोगे तो शायद मैं ठीक हो जाऊंगा, कि मेरा मन ठीक हो जाएगा, अपने आप मेरे मन में सुधार आ जाएगा, मैं अपने आप को कंट्रोल कर लूँगा। शेवटीचे दुःख मन पुन्हा आणखी दुखित मन पुन्हा आणखी कशाला दुखवा असा विचार करून मी त्याला परवानगी दिली। अब उसके पहले से उसका मन बहुत दुखी है, उसके डैडी एक्सपायर हो गए तो मन में बहुत ही दुख है, तो उसको ना कह के और उसको दुखी क्यों करूँ, इसलिए उसने कहा कि ठीक है। मात्र पहिलाच कार्यक्रम त्याचा ठेवला असेच मी ठरवले। उसने कहा पहला उसका ही प्रोग्राम रखे, मतलब जो भी है बजा के निकल जाएगा, बाकी प्रोग्राम तो अच्छे से हो जाएंगे। ओके, त्याप्रमाणे मी परवानगी दिली आणि शिरीष वाजवू लागला। और उसी तरह से परवानगी मतलब परमिशन मिलने के बाद शिरीष अभी जो है प्रोग्राम, जो शिरीष प्रोग्राम है वो बजा रहा था। शिरीष कार्यक्रम करण्यात मुरलेल्या एखाद्या वादकाप्रमाणे वाजवता। और कार्यक्रम में शिरीष आज जो बजा रहा है, समझ में ना, वापस कहाँ पे आए, पास से वापस हम लोग प्रेजेंट में आ गए। मतलब आज जो प्रोग्राम स्टार्टिंग में जो बताया ना, प्रोग्राम के बारे में बताया था, वो प्रोग्राम आज यहाँ पे शुरू है। उसी प्रोग्राम में शिरीष मुरलेल्या एखाद्या, मुरलेल्या मतलब एक्सपर्ट्स, स्पेशलिस्ट। तो जैसे किसी चीज़ में कोई स्पेशल ना, ऐसे किसी स्पेशल, स्पेशलिस्ट म्यूजिक, अ, वादकाप्रमाणे म्यूजिक बजाने वाले जो थे ना उसकी तरह से वो बजा रहा था, म्युझिशियन की तरह बजा रहा था। इतके शिकला तरी कुठे याचाच मी विचार करतो। लेखक पी जनार्दन सोच रहे कि इतना अच्छा वो बजाता है तो ये सीखा कहाँ पे, क्योंकि तीन महीने के बाद उसने आना बंद कर दिया तो उसने ये ट्रेनिंग ली कहाँ पे। आणि त्याही पेक्षा मला मुख्य प्रश्न असा पडला होता की नवीनच शिकायला लागलेला मुलगा इतके उत्कृष्ट वाजवतो तर जुने मुले विद्यार्थी किती छान वाजवत असतील असेच बाहेरचे लोक म्हणत असणार। उसने कहा कि मतलब मैंने स्टार्टिंग में कहा ना कि ये नया लड़का है और नया लड़का अगर इतना एक्सपर्ट मतलब ना एक स्पेशलिस्ट की तरह बजा रहा है तो जो पुराने स्टूडेंट्स हैं वो कितना अच्छा बजाते हैं, ऐसे बाहर के लोगों को भी क्वेश्चन आता होगा। देखो जैसे बोलते ना एक नया खिलाड़ी, जैसे कि हम लोग देखते हैं ना क्रिकेट वगैरह देखते हैं, तो अगर हमारा जो, अ, नया ओपनिंग बैट्समैन आज ही उसने डेब्यू किया है, ओके, वो अगर इतना अच्छा खेल सकता है तो पुराने हमारे खिलाड़ी कितने अच्छे खेलेंगे, ऐसे क्वेश्चन सबके सामने आता है ना, राइट। वैसे इनके सामने भी मतलब पी जनार्दन को भी एक उनके मन में शक होता है, एक क्वेश्चन उनके सामने आता है कि एक नया लड़का अगर इतना अच्छा बजा सकता है, मतलब नए लड़के को इन्होंने अगर इतना अच्छा ट्रेन किया है तो इनके जो पुराने स्टूडेंट्स हैं वो कितना अच्छा बजाते होंगे। तो इसके बाद he is a great, he is a best, okay, he is a best, then इसके बाद किसको बजाओ जो इससे भी अच्छा होगा, ओके, समझ में है ना। तो जो इससे भी अच्छा होगा ऐसे कौन ढूंढूं मैं स्टूडेंट्स, ऐसे उसके मन में क्वेश्चन आया था। टाळ्यांच्या कडकडाने मी भानावर आलो और इतने में उसका बजाना बंद हो गया और तालियों की गड़गड़ाहट से पी जनार्दन जो होश में आ गए। शिरीष आत आला व त्याने माझ्या पायावर डोके ठेवले। मी त्याला उठवत विचारले, शिरीष हा काय प्रकार आहे? और शिरीष अंदर आता है और अंदर आके उसने अपने जो गुरु है पी जनार्दन उनके चरणों पर अपना मस्तक रख दिया, उनके पैरों पर अपना मस्तक रख दिया। ओके, तो शिरीष को उठाते समय, उठाते हुए उन्होंने कहा कि शिरीष ये क्या है सब, तू माझ्याकडे नाही तर आणखीन कुठे शिकत होतास? उन्होंने कहा कि तुम तीन महीने मेरे यहाँ पे नहीं आए तो तुम मेरे यहाँ से निकल के तो कोई और जाके तो नहीं सीख रहा था। डोळे पुशीत शिरीष म्हणाला, सर काय ही भलतीच शंका। उसको शिरीष को दुख हुआ। शिरीष ने अपने आंखें पोछा कि सर आपने ये कैसे, आपने ये कैसे कहा, आपके मन में ये शक आया ही कैसे कि मैं भला आपको छोड़कर कहीं और पढ़ने जाऊंगा और सीखने जाऊंगा। मी तुम्हाला सर्व सविस्तर सांगतो। उसने कि मैं तो आपको डिटेल में सविस्तर, सविस्तर मतलब डिटेल, डिटेल में मैं आपको बताता हूँ कि हुआ क्या था। ज्या दिवशी मी तुमच्याकडे फी व चिठ्ठी पाठवली त्याच रात्री नाना वारले। उसने कहा जिस दिन आपके पास मैंने फीस और चिट्ठी भेजी थी, लेटर भेजा था, उसी रात मेरे नाना जो है, मेरे पिताजी एक्सपायर हो गए। मला धक्काच बसला, मुझे शॉक लगा। ज्यांच्यासाठी शिकत होतो तेच गेल्यावर कशाला आता शिका, म्हणून मी वायलिन हात, वायलिनला हात लावायचा नाही असं ठरवलं। उसने कि जिनके लिए मैं ट्रेनिंग ले रहा था, जिनके लिए मैं सीख रहा था, वही गए। अब वही जब गए तो मैं किसके लिए सीखूं, और इसलिए मैंने सोचा था कि वायलिन को हाथ नहीं लगाना है। स्टार्टिंग में देखो, इंट्रोडक्शन में परिचय में बताया ना कि संगीत प्रेमी वडील आणि त्यांच्या अपघातामुळे पोरका झालेला आणि मग उसके बाद जो बच्चा है, बच्चा उनको खुश रखने के लिए ट्रेनिंग रहा तो वो यहाँ पे स्टोरी वो जो बताया वो यहाँ पे अभी हमारे सामने आता है। देखो हुआ क्या है कि उसके वो जो ट्रेनिंग है वो अपने डैडी के लिए ट्रेनिंग रहे। क्यों? आगे बताए, तुम्हाला कदाचित माहीत नसेल किंवा नसेलही, माझे नाना एकेकाळी उत्कृष्ट गवई होते। उसने कहा कि शायद आपको पता होगा, आपने कभी उनका नाम सुना होगा, नहीं सुना होगा, I don't know कि आपको पता है या नहीं है, लेकिन एक समय था, एक समय था जब मेरे डैडी जो है उत्कृष्ट गवई, गवई मतलब गायक, सिंगर, मेरे डैडी जो एक समय, एक ज़माने में बहुत अच्छे गायक थे। पण त्यांना एकदा कसलासा जबर अपघात झाला व त्या अपघातात ते ठार बहिरे झाले। उसने कहा कि उनका कुछ एक्सीडेंट हुआ था और उस एक्सीडेंट में उनको इतना, इतने जोर का उनका एक्सीडेंट हुआ था, इतना जोर का एक्सीडेंट हुआ था कि वो पूरे एक कानों से पूरी तरह से ठार बहिरे, ठार बहिरे मतलब पूरे पूरे क्या हो गए, बहिरे, बहिरे मतलब उनकी सुनने की जो शक्ति थी, ताकत थी, वो पूरी चली गई, वो सुन नहीं सकते। ओके, त्यांना काही ऐकू येत नाही, वो पूरी तरह से क्या है, सुन नहीं सकते, उनको कुछ भी सुनाई नहीं देता है। ओठांच्या बहरे हो गए थे, ओठांच्या हालचालीवर त्यांना काही काही शब्द, लिपिंग, लिपिंग की वजह से कुछ वर्ड्स उनको समझ में आते हैं। बहिरेपणाच्या इतर गैरसोयीपेक्षा संगीत सेवा अंतरली याचाच नानांना धक्का बसला। देखो बहिरेपण मतलब बहरे होने के बाद, बहरे होने के बाद जब उनको सुनाई नहीं दे रहा है तब बाकी जो मतलब बोलते ना किसी को सुनाई नहीं देता है, ओके, तो क्या प्रॉब्लम्स होते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स को उसको फेस करना पड़ता है। उससे भी उसका दुख उनको नहीं था, लेकिन जो संगीत है, संगीत की सेवा जो करना चाहते थे, ओके, तो संगीत की सेवा से दूर हो गए। देखो जब वो गाएंगे लेकिन उनको सुनाई नहीं दे रहा ना कि वो क्या गाते हैं। जब तुम गाते हो तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा है तो तुम्हें कैसे पता तुम अच्छा गा रहे हो या बुरा गा रहे हो, राइट। तो इसलिए उन्होंने कभी, इसलिए उन्होंने गाना बंद कर दिया था और इसी, इसी का ही झटका उनको लगा था। शेवटी त्यांनी मला काहीतरी वाद्य शिकण्यासाठी उद्युक्त केले और उन्होंने फिर शिरीष को कुछ ना कुछ वादन, कुछ ना कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट बजा, बजाने के लिए तैयार किया था। कोणीतरी संगीतशास्त्रासाठी सतत धडपड करत असल्याचे पाहण्यात त्यांना अमाप सौख्य मिळते। मतलब किसी ना किसी घर के किसी ना किसी इंसान ने संगीत के लिए कोशिश करना या संगीत के लिए भागदौड़ करना, ये देखना उनके लिए बहुत ही सौख्य, सौख्य मतलब उनको बहुत सुख मिलता है कि चलो अपने फैन से कोई तो कोई जो संगीत की सेवा कर रहा है। मतलब उनकी जो इच्छा थी, उनकी इच्छा उनके घर का कोई मेंबर पूरा करे, इसमें उनको खुशी थी। म्हणून ते रोज माझ्याबरोबर इथे येत होते। और इसलिए वो क्या करते थे, देखने के लिए कि ये बंदा कितना जल्द कितना अच्छा बजाता है या फिर ये देखने के लिए वहाँ पे आते थे। पण त्यांना ऐकू काहीच येत नव्हते, लेकिन उनको कुछ सुनाई नहीं दे रहा था कि काने यू नो एकदम कान से उनको कुछ भी सुनाई नहीं देता।
त्यामुळे मला वारंवार खेद व्हायचा की मी मी वाजवण्याचा कितीही प्रगती कौशल्य दाखवलं तरी माझे नाना काही ऐकू शकत नाही। उसको पता था शिरीष को, मैं कितना भी अच्छा बजाऊँ, कितना भी प्रोग्रेस करूँ, सब कहेंगे कि बहुत अच्छा बजाता है, बहुत अच्छा बजाता है, लेकिन जिन्होंने मुझे बोलना चाहिए कि तो बहुत अच्छा, या फिर जिन जिनको खुशी मिलनी चाहिए वो तो सुन ही नहीं सकते, राइट। जब वो सुन नहीं सकते तो फिर मेरा बजा के फ़ायदा क्या है। और इसीलिए उनके सामने बैठते हुए उनको मतलब होता है ना, एकदम वो फ्री होके नहीं बजा सकता था, है ना, उसको मतलब थोड़ा सा उसके मन के ऊपर थोड़ा प्रेशर आता था। ज्या दिवशी नाना गेले त्या दिवशी मी ठरवले मी संग की संगीत बंद। फिर उसने कहा कि जिस दिन नाना गए उस दिन उसने डिसाइड किया था कि क्या करना है, अभी म्यूज़िक बंद करना है। पण दुसऱ्या क्षणी मनात विचार आला की माझे नाना तेव्हा माझे वादन ऐकू शकत नव्हते, पण आता माझ्या शेजारी बसून नक्की ऐकत आहेत। ओके, इसलिए फिर उसने सोचा कि चलो सेकंड, पण दूसऱ्या क्षणी अगले पल जब उसने डिसाइड किया ना कि आज से गाना बंद, तो अगले पल ही उसके मन में ऐसे विचार आया कि उस समय तो उसके नाना सुन नहीं सकते थे, राइट, क्योंकि वो मतलब एक्सीडेंटली उनके सुनने की जो ताकत थी वो ख़त्म हो गई थी, लेकिन उसको ऐसे लगता है कि उसके नाना उसके बाजू में बैठकर उसको सुन रहे होंगे। या विचारासरशी उसने ये सोच के साथ लोकांच्या निंदेकडे, लोग तो बात करते ही है, लोगों की निंदा की तरफ दुर्लक्ष करके के उन उसको इग्नोर करते हुए उसने उस दिन से वापस वायलिन बजाना शुरू किया। आज सकाळपर्यंत मी कुठे बाहेर पडलो। उसने कि आज सुबह तक मैं कहीं बाहर नहीं गया था। चोवीस तास एकच उद्योग, ट्वेंटी फोर मेरा एक ही काम था, क्या एक ही ध्यास था कि वायलिन बजाना उसने प्रैक्टिस करनी शुरू की थी। म्हणजे मला भास व्हायचा, मतलब उसको ऐसे लगता था, फील होता था कि पुढच्या ताना व सूर मला नानाच सांगत, उसको ऐसे लगता था कि आगे मतलब अभी ये मैं बजा रहा हूँ तो इसके आगे की स्टेप क्या होगी, इसके आगे की स्टेप क्या होगी, तो ये स्टेप्स मानो उसको ऐसे लगता है कि उसके जो नाना है, नाना है उसको सामने बैठ के बता रहे कि इसके आगे ऐसे कर, इसके आगे ऐसे बजा। तबल्याचा ठेका त्यांनीच धरला आहे व तंबोऱ्याच्या तारावरून पण त्यांचीच बोटे फिरत आहेत। शिरीष कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि वो जो तबला है, तबले तबला बजाने ले, तबला भी मेरे नाना ही बजा रहे और तंबोरा भी जो वीणा है वो वीणा भी, भी क्या बोले मेरे नाना ही बजा रहे हैं। आज कार्यक्रमाच्या सुरुवातीला एवढे लोक पाहून मी गडबडून गेलो होतो, पण डोळे मिटून घेताच नानांची मूर्ती डोळ्यासमोर आली। उसने कि आज जब मैंने शुरुआत की तो बहुत सारा इतना बड़ा ऑडियंस देख के मैं थोड़ा डर गया था, ओके, मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया था, लेकिन बाद में मैंने आंखें बंद करी। आंखें बंद करने के बाद मुझे मेरे आंखों के सामने मेरे जो पिताजी, पिताजी की मूर्ति मेरे सामने, उनका फ़ोटो, उनकी जो मूर्ति है, उनका चेहरा मुझे सामने दिखाई दिया और उन्होंने कहा बेटा वाजव मी ऐकतोय। Here is a title, बेटा वाजव मी ऐकतोय। तो उन्होंने शायद उसे कहा था कि बेटे तू बजा, मैं सुन रहा हूँ। मला और जब शिरीष ने ये वर्ड सुने कि उसके डैडी उसे कह रहे कि बेटा तू बजा, मैं सुन रहा हूँ। ओके, तब उसको थोड़ा जोश आता है। माझ्या डोळ्यासमोर प्रेक्षक दूसरा कि मेरी आंखों के सामने कोई ऑडियंस नहीं था, थिएटर नहीं था, कुछ नहीं था, बस थे नाना नाना और नाना, नाना और उनके सुर, के उनके लिरिक्स जो उनके लिरिक्स नाना ही मेरे आंखों के सामने थे। और इसीलिए उनको खुश करने के लिए जब नाना है सामने तो मुझे थोड़ा जोश है, मुझे ताकत मिली और उनके लिए मैं बजा रहा था। शिरीष गप्प बसला आणि मी काहीच बोलू शकलो नव्हतो। इतना कि शिरीष चुप हो गया और ये सारा सुनने के बाद पी जनार्दन कुछ नहीं बोल सके थे। तो इस तरह से पी जनार्दन का जो प्रोग्राम था और स्टार्टिंग में उसने शिरीष के बारे में जो बताया था, तो शिरीष जो तीन महीने अपने ट्रेनर से या फिर अपने गुरु से दूर होने के बाद भी उसने कोशिश की और जिनके लिए वो गाना या फिर, अ, जो गाने से दूर हो गए थे उसके पिताजी, उनके लिए जब वो गाना गा रहा था, गा, सीख रहा था, एक इंस्ट्रूमेंट सीख रहा था, तो उनकी इच्छा उसने कैसे पूरी की इसके बारे में इस लेसन में बताया है।